बुद्वार के दिन प्रखंद मोख्याले स्थित, प्रखंद सभगार में मोख्या संग की बैठक, मोख्या संग अध्यक्ष हरी लाल यादव की अध्यक्षता में समपन हुई बैठा को सम्भोधित करते हुए प्रखंड विकास पदादिकारी वरुन केतन जल संचय और कच्रा प्रवंधन पर विशेश बल देते हुए कहते हैं कि हर एक पंचायत में कच्रा प्रवंधन भवन बन जाने से पूरा पंचायत कच्रा मुक्त हो जाएगा उसमें से अलग-अलग कच्रे के कुछ हिस से रिसाइकल कर उसे बहतर बनाये जाएगा प्लास्टिक की एक जगा संग्रे की जाएगी प्लास्टिक के निवारण के लिए प्रखंड में एक जगा यंत्र लगाये जाएगा बात में यंद का प्रसार पूरे पंचायत में कर दिया जाएगा 12 सरकार का मुक्यों देश एक कच्रा प्रबंधन और जल संचेन विशेश कर कारी करना है इसे मानव फक्ष स्वस्त रहेगा और शुद्ध पेजल और पंचाय स्वच रहेंगे अगले भविश में आने वाले हमारे लोगों को ये प्रबंधन देख कर आशर हो गया बहुत पहले ही ये भारत देश में कर लिया गया है मुख्या जुनों की शिकायत थी कि आवास सहाई को दोरा बिचौलियों के माध्यम से आवास योजना में नाम जोडने के नाम पर अवैद उगा ही कर रहे हैं पूर्वग किये गए कारियों की जाच होगी और उन पर कानूनी कारवाई होगी यह आता है कि प्रकंड मुख्याले में सभागार में मुख्या संकी बैठक हुई जिसका अधक्स्ता परजयन अधक्ष हरला जातक द्वारा किया गया उसमें वीडियो सर के द्वारा बताया गया कि सभी मुख्यागर जो भी पंजाद से आते हैं कच्रा निवारण वाला काम सबसे तेजी में करना है जिससे कंच्रा जितना भी पंजाद में फैलता है उसका निसारन हो सके और जल संचय की बिंतु पर भी बीसेस तरीकर से बताया गया और कहा गया कि भवी tweak में Elizabeth कर रहा है उसका जो भी काम हो रहा है भवी उसको देखते हुए किसी भी पंजाद में क और कच्छना परवंदन पर बात की गई यह दूर दूरता की संदेश जा रहे है कि परजाबरण में जो खत्रा उत्पन हुई है इस समय पूरा परजाबरण में जल अस्तर जो नीचे गया है इसी पर विसेस फोकस दी गई है